हलो फ्रेंट्स मैं हूँ राघब और क्या आपको पता है लंडन जो की इंगलेंड की राजधानी है वो दूसरे देशों के भगोडे और बड़े बड़े फ्रोड लोगों का बाहें फैला कर स्वागत करता है आखिर ऐसा क्या खास है लंडन में जो बिजय मालिया जैसे भगोडे लोग बड़े फ्रोड करके लंडन भाग जाते हैं और तो और ये भगोडे लंडन में ऐसो आराम की जिन्दगी जीते हैं क्या इसमें लंडन का तो कोई फाइदा नहीं देखो मैं बताता हूँ अगर आप किसी और कंट्री से फ्रोड करके पैसा लेकर के लंडन जाते हो तो लंडन आपका बाहें फैला कर स्वागत करेगा और अगर आप यूके में 20 कडोर रुपे का इन्वेस्टमेंट करते हो तो यूके आपको गोल्डन वीजा प्रोवाइड करेगा जिसके मुताबिक गोल्डन वीजा होल्डर के उपर यूके का कोई भी सकत कानून लागू नहीं होगा और आप बिना किसी परिसानी के यूके में रह सकते हो और लंडन के यूमन राइट्स लोग काफी जादा स्ट्रॉंग है जिसके हिसाब से यूके की गवर्मेंट को लगता है कि उस इनसान को टॉर्चर या फिर मौत की सजा हो सकती है तो फिर UK की गवर्मेंट उन लोगों को उनके देश नहीं भेजती है और UK हर बार इन क्रिमिनल्स को बचाने के लिए अलग-अलग बहाने बनाता रहता है और इसलिए विजय मालिया जैसे भगोडे लोग फ्रॉड करने के बाद लंडन भाग जाते हैं